दोस्तों, आजकल Android Phone तो आप सभी यूज़ करते हैं और शायद आपने हार्ड रीसेट के बारे में भी ज़रूर सुना होगा या उसे कभी ना कभी यूज़ भी किया होगा, जिसमें बेसिकली आप अपने फ़ोन में Android system recovery option को ओपन करते हैं तो वहां पर आपको दो ज़रूरी ऑप्शन मिलती हैं, wipe data factory reset और wipe cache partition. लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है कि ये ऑप्शंस क्या हैं, इनका यूज़ करने का फ़ायदा क्या है या इसका नुकसान क्या है? अगर आपको इसके बारे में नहीं पता और जानना चाहते हैं तो आज इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में डिटेल से बताने वाला हूं। Asslam O Alikum दोस्तों, मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं TechInfoEdu. चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि Android Phone में Android system recovery option को ओपन कैसे करते हैं। तो यहां पर हर मॉडल को हार्ड रीसेट करने का मेथड थोड़ा चेंज होता है। आप अपने फोन का मॉडल नंबर देकर गूगल पर हार्ड रीसेट मेथड सर्च कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मली इस ऑप्शन को ओपन करने का मेथड यही है कि आप अपने मोबाइल को पावर ऑफ करके वॉल्यूम अप, होम बटन और पावर बटन को इकट्ठा दबाते हैं तब तक जब तक स्क्रीन पर फोन का लोगो शो ना हो जाए। और उसके बाद स्क्रीन पर आपको, अ, काफ़ी सारी ऑप्शंस नज़र आती हैं, जिनमें से दो ज़रूरी ऑप्शन होती हैं, wipe data factory reset और wipe cache partition. अब इन ऑप्शंस के आने के बाद ऑप्शन को सिलेक्ट करने के लिए फ़ोन का टच काम नहीं करता, बल्कि आपको वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन बटन को ऊपर नीचे जाने के लिए यूज़ करना होता है और ऑप्शन को सिलेक्ट करने के लिए पावर बटन या होम बटन को यूज़ करना होता है। अब यहां पर हम इन दो इंपॉर्टेंट ऑप्शंस की बात करें तो wipe data factory reset काफी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है और आप सभी दोस्तों को इस ऑप्शन के बारे में लाजमी पता होना चाहिए, क्योंकि इस ऑप्शन की मदद से आप अपने मोबाइल के सारे डेटा को मुकम्मल तौर पर डिलीट कर सकते हैं या फिर अपने फोन को हार्ड रीसेट कर सकते हैं। अब मिसाल के तौर पर आपके फ़ोन में बहुत सारा अनयूज्ड डेटा है जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं और फ़ोन को बिल्कुल वैसा बनाना चाहते हैं जैसे आपने उसे मार्केट से ख़रीदा था, तो आप इस ऑप्शन को यूज़ करके अपने फ़ोन को बड़ी ही आसानी से वैसा बना सकते हैं। अब wipe data factory reset करके आप अपने फ़ोन को फॉर्मेट कर सकते हैं, आप अपने फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज में पड़े हुए डेटा को डिलीट कर सकते हैं, अपने फ़ोन की सारी सेटिंग को डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं, जैसे आपको, अ, नए फ़ोन्स में सेटिंग मिलती हैं बिल्कुल वैसा बना सकते हैं। फिर इसके अलावा अगर आप अपने फ़ोन को पासवर्ड लगाकर भूल गए हैं या कोई पैटर्न लगाकर भूल गए हैं तो इस ऑप्शन की मदद से आप उसे भी आसानी से तोड़ सकते हैं।
अब ऐसा नहीं है कि इस ऑप्शन को यूज़ करने से आपके फ़ोन की इंटरनल और एक्सटर्नल स्टोरेज दोनों ही फॉर्मेट हो जाएंगी, बल्कि ये ऑप्शन आपके मेमोरी कार्ड के किसी भी तरह के डेटा को फॉर्मेट या डिलीट नहीं करता, बल्कि सिर्फ इंटरनल स्टोरेज को ही फॉर्मेट करता है। तो दोस्तों, अगर आपने अपने फ़ोन में बहुत सारी ऐप्स इंस्टॉल कर रखी हैं या वायरसेस की वजह से आपका फ़ोन स्लो काम कर रहा है, बार-बार हैंग हो रहा है, या कुछ ऐसी ऐप्स हैं जो सही तरीके से काम नहीं कर रही हैं, या बार-बार स्टोरेज लो का एरर आ रहा है, तो इन सभी कंडीशंस में आप इस ऑप्शन को यूज़ करके अपने फ़ोन को वैसा बना सकते हैं जैसा आपने बिल्कुल न्यू खरीदा था। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको ज़रूर याद रखनी चाहिए कि आजकल के नए मॉडल्स में आप इस ऑप्शन को यूज़ करते हैं तो वहां पर आपसे एफ आर पी लॉक मांगा जाता है, जिसमें आपसे आपका ईमेल और पासवर्ड इंटर करने को बोला जाता है। अगर तो जो ईमेल आपने अपने फ़ोन में लॉगिन किया हुआ था वो आपको याद है तो आप इसे अनलॉक कर सकते हैं, वरना एफ पी आर लॉक को बाईपास करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हो तो जाता है लेकिन थोड़ा सा मुश्किल है। उसके बाद android recovery में आपको दूसरी ऑप्शन मिलती है wipe cache partition. अब इस ऑप्शन की मदद से आप अपने फ़ोन की टेम्परेरी कैशे फाइल्स को या जंक फाइल्स को बड़ी ही आसानी से डिलीट कर सकते हैं। अब जैसे मिसाल के तौर पर आप अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र की कैशे फाइल्स को कंट्रोल आर डेल करके रिमूव करते हैं, सेम वैसे ही Android Phone में आप जंक फाइल्स, टेम्परेरी फाइल्स या कैशे फाइल को इस ऑप्शन की मदद से रिमूव कर सकते हैं। अब ऐसा करने से आपके फ़ोन में पड़ा हुआ डेटा वैसे ही रहेगा, क्योंकि ये ऑप्शन सिर्फ कैशे फाइल या जंक फाइल्स को ही डिलीट करती है, आपके फ़ोन में पड़े हुए दूसरे डेटा को कोई भी नुकसान नहीं होगा। उसके अलावा अगर आपके फ़ोन में कोई छोटा-मोटा एरर आ रहा है जंक फाइल या कैशे फाइल्स की वजह से, तो ऐसे में भी आप इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं और उन एरर्स को रिमूव कर सकते हैं। या फिर आपका फ़ोन स्लो परफॉर्म कर रहा है, ऐप्स बहुत स्लो काम कर रही हैं, बहुत सारी ऐप्स क्रैश हो रही हैं, तो आप इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। फिर सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपको एंड्रॉयड अपडेट मिलती है तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि फ़ोन को अपडेट करने के बाद wipe cache partition option को लाजमी यूज़ करें, जिससे होगा ये कि इससे आपका फ़ोन परफॉर्मेंस भी अच्छी देगा और ये फ़ोन के लिए अच्छा भी होता है। तो बस दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप इन दोनों ऑप्शंस के बारे में अच्छे से जान गए होंगे कि ये क्या हैं, इनका यूज़ क्या है Android Phone में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, और अगर आप अपने इस चैनल पर नए आ गए हैं तो हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप सभी दोस्तों के लिए ऐसी ही मोबाइल, कंप्यूटर और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, and on.